हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल? Hello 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 hello, आ जाओ, let's get started. Good evening everyone, good evening. हाँ जी, हाँ जी, हेलो हेलो, चलो आ जाओ। Good evening, good evening, good evening. कैसे हैं आप लोग सब? चलो शुरू करें आज का session, शुरू करें आज का session. हम्म, आ जाओ, आ जाओ, चलो फटाफट आ जाओ, फटाफट आ जाओ। Good evening, good evening, good evening, good evening. चलो ठीक है, तो welcome to day 7। हाँ, हम लोग आज कंप्लीट कर लेंगे the living world one shot में, ठीक है। वन शॉट में पूरा the living world आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। आज मैंने छोटा चैप्टर लिया, I am very tired. आज मेरी ऑफलाइन तीन तीन क्लास थी, तो इसीलिए मैंने छोटा चैप्टर लिया, ठीक है। कल से जेनेटिक्स या प्लांट फिजियो स्टार्ट होगा, कमेंट सेक्शन में तुम लोग बताना, जो ज़्यादा कमेंट होगा वैसा स्टार्ट करेंगे, ठीक है। दो ऑप्शन है तुम्हारा, या तो जेनेटिक्स के मॉड्यूल स्टार्ट कर देंगे कल से, ठीक है, या प्लांट फिजियोलॉजी स्टार्ट कर देंगे, जैसा बोलोगे वैसा कर लेंगे, ठीक है। तो वो डिसाइड कर लेना, ठीक है। चलिए, आज सेवन पी एम आपका टेस्ट भी है, है ना, टॉप टेन थाउजेंड क्वेश्चन वाले सीरीज, ठीक है। तो आपको इसका जो लिंक है अनअकैडमी ऐप पे होता है, ये फ्री है, ये आपको Telegram channel T dot M E slash anand mani zero zero one पे मिल जाएगा, anand mani zero zero one, ठीक है, ठीक है। वो कमेंट सेक्शन में डालना, अभी मत डालो, वो जब क्लास खत्म होगा उसके बाद कमेंट में लिख देना, जो बोलोगे वो कर देंगे, ठीक है। वो कमेंट सेक्शन में जिसके ज़्यादा कमेंट आएंगे या कमेंट्स पे ज़्यादा लाइक आएंगे वो करा देंगे, ठीक है, कल से शुरू, ठीक है। चलो आ जाओ, आ जाओ, हाँ ठीक, समझ गया, समझ गया, चलो आओ। तो चलो, ये तो थ्योरेटिकल चैप्टर है, एक सवाल इससे आएगा, इसको हम निपटा लेते हैं फटाफट बिना किसी देरी के। तो सिर्फ एनसीईआरटी से इसमें पढ़ना है, सवाल कहाँ कहाँ से आता है वो हम बता देंगे, तुम्हारा काम खत्म हो जाएगा, मेरा भी काम खत्म हो जाएगा। I don't think एक घंटे ज़्यादा का चैप्टर है, तो लोड लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। पहला सवाल है भैया, what is living, जिंदा क्या है? किसी इंसान को तुम कैसे कह सकते हो कि वो जिंदा है कि नहीं है, किसी चीज़ को तुम कैसे कहोगे कि वो जिंदा है कि नहीं, ठीक है। तो क्या क्या डेफिनेशन है एनीथिंग which is living और नॉट, उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। क्या क्या डेफिनेशन है किसी चीज़ की, उसके बारे में बात करते हैं कि क्या ये living है या ये living नहीं है, ठीक है। तो भैया living की बात करते हैं, तो when we try to define living, We conventionally look for distinctive characteristics executed by living organisms, है ना। Definitive characteristics exhibited by living organism, एक डेफिनेट कैरेक्टर जो हर living organism के लिए कॉमन है, तो उसी को हम defining property of living organism बोलेंगे, उसी को हम defining property of living organism बोलेंगे। क्या क्या है बेटा? Growth, reproduction, ability to sense environment and mount a suitable response. Response मतलब अपने एनवायरनमेंट को सेंस करना और उसके बाद देखना, उसके अकॉर्डिंग रिस्पॉन्ड करना। जैसे मुझे बहुत ठंडी लग रही है, ठीक है, तो मैं शिवर करूंगा, ठीक है, ये रिस्पॉन्स हुआ। ठंडी जो है वो स्टिमुलस हुआ और यहाँ पे जो ये है ये रिस्पॉन्स हो जाता है, ठीक है। तो we try to define living, we conventionally look for distinctive characteristics exhibited by living organism, ठीक है। क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है sir? Growth, reproduction, ability to sense environment, ठीक है। तो इसी सारे कैरेक्टरिस्टिक्स को हम एक एक करके देखना शुरू करते हैं, ठीक है। तो पहला, ऑल living organisms ग्रो, सबसे पहला पॉइंट। देखो अब कौन कौन सा डिफाइनिंग है, कौन कौन सा डिफाइनिंग नहीं है, इस पे बात करेंगे, ठीक है। ऑल living organisms ग्रो, ठीक है। क्या मतलब होता है ग्रोथ का? तो ग्रोथ का मतलब क्या होता है बेटा? पहला इंक्रीज इन मास, और दूसरा क्या होता है? Increase in number. Increase in mass और increase in number. This is the this is the two twin characteristics of growth, ठीक है। तो क्या है भैया? Increase in mass and increase in number are twin characteristics of growth, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, are twin characteristics of growth, ठीक। अब multi cellular organism grows by cell division, बिल्कुल सही है, मल्टीपल सेल डिवीजन हो गया जिसपे ऑर्गेनिज्म ग्रो कर रहा है, ठीक है। अब ग्रोथ दो तरह का हो सकता है, ग्रोथ जो है सर वो दो तरह का हो सकता है। एक ग्रोथ को हम कहते हैं इंट्रिंसिक ग्रोथ। ग्रोथ की अगर हम बात करें तो ग्रोथ दो तरह का हो सकता है। एक ग्रोथ को हम कहते हैं इंट्रिंसिक ग्रोथ। इंट्रिंसिक ग्रोथ मतलब क्या हो बेटा? ग्रोथ अगर अंदर से हो रहा है, ठीक है, if the growth if the growth occurs from inside, तो ऐसे Growth को हम इंट्रिंसिक Growth कहते हैं, ऐसे Growth को हम इंट्रिंसिक Growth कहते हैं। अंदर से अगर कोई ऑर्गेनिज्म ग्रो कर रहा है तो इंट्रिंसिक Growth है, ठीक है। याद रखिएगा, एक पॉइंट मैं यहाँ लिखवा रहा हूँ बेटा, कंफ्यूज मत करना, ये ध्यान रखना। अगर पूछे क्या Growth डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है ऑर्गेनिज्म का, तो नहीं जी, बहुत ऐसे ऑर्गेनिज्म है जो एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद ग्रो नहीं करते, तो Growth is not a defining property of organism, ठीक है। और बहुत ऐसे चीज हैं, बहुत ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जैसे जो ग्रो कर रहे हैं बट वो living नहीं है, जैसे माउंटेन की हाइट बढ़ जाती है, ठीक है। तो अगर हम इंट्रिंसिक Growth की बात करेंगे तो intrinsic Growth is a defining property, याद रखिएगा, प्रॉपर्टी ऑफ living organism, याद रखिएगा, ठीक है। अगर नॉर्मल Growth की बात करें, अगर जनरल Growth की बात करें तो Growth is not a defining feature, ठीक है, ठीक है, याद रखिएगा। अगर दूसरी बात करें नॉर्मली, तो Growth is not a defining feature for living organism, ठीक है। क्यों, क्यों रीजन बेटा? माउंटेन्स ग्रो करते हैं, है ना, mountains and boulders also grow करता है, बट वहां पे एक्सट्रिंसिक Growth होता है, ठीक है। Mountains slash boulders grow, but वहां Growth क्या हो रहा है? डिपोजिशन ऊपर पे हो रहा है, अंदर नहीं हो, अंदर से बाहर की तरफ नहीं हो रहा, तो इसलिए उसको हम एक एक्सट्रिंसिक Growth कहते हैं। तो extrinsic Growth is not a defining property, intrinsic Growth is a defining property. Clear है बेटा? समझ में आया? समझ में आया सबको? बढ़िया। तो यहां पे देखो, in plants this Growth is by cell division occurs continuously throughout the year, ठीक है। In animals the Growth is seen only up to a certain age, ठीक है। However cell division occurs in certain tissue to replace loss, तो Growth नहीं हो रहा है बट रिपेयर तो हो रहा है, which can be considered as Growth only, ठीक है। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में Growth और Reproduction सेम चीज होता है। In unicellular organism Growth and Reproduction are basically the same thing. In unicellular organism Growth and are the same thing, एक ही बात है ना, Growth हो रहा है या Reproduction हो रहा है, एक ही बात है, ठीक है, ठीक। अच्छा, तो in majority of higher animals and plants Growth and Reproduction are mutually exclusive event, ठीक है। One must remember that increase in body mass is considered as Growth, तो non living object also grow, ठीक है, जैसे mountains, boulders and sound mounds do grow, ठीक है। However this kind of growth exhibited by non living object is accumulation of material on the surface. Surface पे, जिसको हम कहते हैं एक्सट्रिंसिक Growth। सरफेस पे हो रहा है तो इसको हम कहते हैं, सरफेस पे हो रहा है तो इसको कहते हैं एक्सट्रिंसिक Growth, ठीक है। In living organisms growth is from inside, यही इसको हम कहते हैं इंट्रिंसिक Growth, इसको हम कहते हैं इंट्रिंसिक Growth, ठीक है। तो इंट्रिंसिक Growth तुम्हारा डिफाइनिंग प्रॉपर्टी हो सकता है living organism का, एक्सट्रिंसिक Growth तुम्हारा डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं होगा living organism का। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? एक बार थम्स अप दे दो। चलो अगला बात करते हैं, Reproduction. Reproduction like a characteristic of living organism, बिल्कुल it is a characteristic of living organism, ठीक है। अब क्या Reproduction डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है? नहीं, बहुत ऐसे लोग हैं जो रिप्रोड्यूस नहीं करते, लिविंग लोग हैं जो रिप्रोड्यूस नहीं करते, जैसे म्यूल हो गया, ठीक है, स्टेराइल ह्यूमन कपल्स हो गया, फिर तुम्हारे वर्कर भी हो गया, तो ये सारे ग्रो नहीं करते, तो reproduction is also not a defining feature, ठीक है। तो in multi cellular organism reproduction refers to the production of progeny, ठीक है। अब ये Reproduction एसेक्सुअल हो सकता है, सेक्सुअल हो सकता है, इस पर भी हम बात करेंगे, ठीक है। तो भैया यहाँ पे क्या बोल दिया, यहाँ पे क्या बोल दिया कि सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म में growth and reproduction are same thing, ठीक है। अच्छा, क्या Reproduction डिफाइनिंग फीचर है? नहीं sir, reproduction is not a defining feature of living organism, लिख दीजिए reproduction is, reproduction is not a of organism. क्यों? इसका एग्जांपल लिख लो, म्यूल्स, वर्कर बी और sterile human couples do not reproduce.
Couples don't reproduce. तो इसीलिए डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं है। क्लियर है? क्लियर है? ठीक है, याद रखिएगा प्लेनेरिया में ट्रू रीजनरेशन होता है, इसको हम कहते हैं मॉर्फोलैक्सिस, याद रखिएगा, ठीक है। और छिपकली में क्या होता है, सिर्फ एक पार्ट उसका डेवलप कर जाता है, उसको हम कहते हैं एपीमॉर्फोसिस। तो ये चीज याद रखिएगा। तो प्लेनेरिया में ट्रू रीजनरेशन होता है, अगर प्लेनेरिया का एक पार्ट काटोगे पूरा ऑर्गेनिज्म बन जाएगा। चलिए तीसरा characteristics, another characteristics of life is metabolism, ठीक है। Metabolism क्या होता है बेटा? Metabolism is catabolism plus anabolism plus anabolism. किसी चीज को हम तोड़ रहे हैं तो कैटाबॉलिज्म है, किसी चीज को हम जोड़ रहे हैं तो एनाबॉलिज्म है। Sum total of these reaction is called metabolism. और अगर कोई भी living organism है तो वो Metabolism शो करेगा। तो metabolism is a defining property of living organism. Metabolism is a defining property of <clears throat> living organism. Metabolism is a defining property for living organism. ठीक है, ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो all living organisms are made up of chemicals. These chemicals big belong to classes, size, function etcetera are constantly being made and change into other biomolecules. तो यही वाली बात कर रही है, इसको हम Metabolism कहते हैं, ठीक है। इन रिएक्शंस को हम मेटाबॉलिक रिएक्शंस कहते हैं, ठीक है। अब मेटाबॉलिक रिएक्शन याद रखिए, एक और पॉइंट है इंपॉर्टेंट यहाँ पे, एक और पॉइंट है इंपॉर्टेंट यहाँ पे, ध्यान से रखिएगा, ठीक है। एक और पॉइंट है इंपॉर्टेंट यहाँ पे, क्या कि metabolic reactions, metabolic reactions outside a cell free system, outside a cell free system are living reactions. Metabolic reactions outside a cell free system are living reactions, है ना। जैसे अगर मान लो एक टेस्ट ट्यूब में किसी चीज को तुम जला रहे हो तो वो living रिएक्शन है, बट वो living organism नहीं हुआ। वो living रिएक्शन है बट वो living organism नहीं हुआ। एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको जरूर मेंशन कर देना, ठीक है, ठीक। Metabolism डिफाइनिंग प्रॉपर्टी ये मैंने आपको बता दिया। तो देखो, all plants, animal, fungi and microbe exhibit metabolism. The sum total of chemical reaction occurring in our body is metabolism. No non living object exhibit metabolism, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, hence while metabolism is a defining feature of all living organism without exception, isolated metabolic reaction are living reactions, not living organism. Isolated metabolic reactions are living reaction, non living organism, ठीक है। चलिए अगला आते हैं Cellular organization, कैसे ऑर्गेनिज्म अपने आप को अरेंज करते हैं। Cellular organization मतलब क्या हो बेटा, कि जैसे सेल, सेल से टिश्यू बना, टिश्यू से ऑर्गेन बना, ऑर्गेन से ऑर्गेनी, ऑर्गेन सिस्टम बना, है ना, और, और ऑर्गेन सिस्टम से ऑर्गेनिज्म बना। तो cellular organization is the defining feature, is the defining, is the defining feature of all living organisms. Cellular organism is the defining feature for all living organisms, ठीक है। कोई दिक्कत बेटा, कोई दिक्कत यहां तक? ठीक। अगला आते हैं बेटा Consciousness. Consciousness मतलब क्या हुआ बेटा, अपने होने का एहसास। अगला आते हैं Consciousness, Consciousness, ठीक है। दो टर्म होता है, एक होता है स्टिमुलाई और दूसरा होता है रिस्पॉन्स। एक होता है स्टिमुलाई और दूसरा होता है रिस्पॉन्स। स्टिमुलाई बेटा क्या होता है, any change in the external environment, any change in the External environment of organisms, क्या कहते हैं इसको? स्टिमुलाई। मेरा बॉडी इस पे जो रिस्पॉन्स शो करता है उसको हम कहते हैं रिस्पॉन्स टू स्टिमुलाई, ठीक है। अब एक चीज बेटा और बताओ, Consciousness मतलब क्या होता है? अपने इन्वायरमेंट होने का एहसास, अपने इन्वायरमेंट का के होने का एहसास को हम Consciousness कहते हैं। तुम कॉन्शियस हो, कैसे कॉन्शियस हो? कि गर्मी हो रही है तो तुम्हें पता चल रहा है, ठंडी हो रही है तुम्हें पता चल रहा है, तो इसको हम कहते हैं Consciousness, ठीक है। क्या? इन्वायरमेंट का एहसास है ना, ठीक है, इन्वायरमेंट के होने का एहसास तुम फील कर पाते हो, तुम्हारे आसपास कुछ चेंज हो रहा है तुम उसको देख पाते हो, तो उसको Consciousness कहते हैं। And consciousness is also the defining feature of all living organism. Consciousness is also the defining feature for all living organism, ठीक है। एक टर्म और होता है जिसको हम कहते हैं Self consciousness. एक टर्म और होता है सर जिसको हम कहते हैं Self consciousness. Self consciousness बेटा क्या होता है? सेल्फ कॉन, अभी तो तुम बात करो इन्वायरमेंट के होने का एहसास, Self consciousness मतलब अपने खुद के होने का एहसास। तुम कभी किसी बिल्ली को देखे हो ऐसे अपना बाल सेट कर रहा है आईना के सामने? देखा है कभी किसी बिल्ली को देखा है आ, अपने आईना के सामने बाल सेट कर रहा है? नहीं ना, उसको थोड़ी फर्क पड़ रहा है, वो काला दिख रहा है गोरा दिख रहा है। तुम्हें फर्क पड़ता है ना, तुम देखोगे एकदम देखोगे प्रॉपरली ग्रूम रहोगे, तुमको लगेगा नहीं नहीं यार मेरा कपड़ा तो ठीक नहीं है, क्या नहीं है। इसको कहते हैं Self consciousness, खुद के होने का एहसास। तो Self consciousness सिर्फ इंसानों में होता है, किसी और ऑर्गेनिज्म में नहीं होता। It is a defining feature for human beings, for human beings, it is a defining feature for human beings, ठीक है। <laughs> ठीक है, तो अब देखो defining feature, non defining feature क्या क्या हो गया देख लो, एक टेबल बना देते हैं फिर से। Defining feature, non defining feature, कौन कौन सा हो गया? डिफाइनिंग फीचर में आ गया इंट्रिंसिक Growth. मैंने बताया Growth मत डालना है, इंट्रिंसिक Growth हो तभी डालना, नॉर्मल Growth पूछे तो it is not a defining feature, ठीक है। अच्छा, दूसरा फिर आप डाल दीजिए, अ, Metabolism. तीसरा आप डाल दीजिए Cellular organization, और चौथा आप डाल दीजिए Consciousness, ठीक है। नॉन डिफाइनिंग में बेटा क्या होगा? नॉन डिफाइनिंग में क्या होगा? नॉन डिफाइनिंग में क्या होगा बेटा? Growth, Reproduction, ठीक है, ठीक है। तो यही बात हमने यहाँ पे कर लिया। तो Cellular organization भी डिफाइनिंग फीचर बोल दिया, ठीक है। और यहाँ पे हमने बात किया Consciousness is also a defining feature. Human beings is the only organism which is aware of himself, इसको हम Self consciousne कहते हैं। तो ये तुम्हारा क्या है? Defining feature of human beings, ठीक है। हम्म, ठीक है, ठीक है बेटा, बढ़िया बढ़िया। कोई दिक्कत यहां तक? कोई दिक्कत यहां तक? कोई दिक्कत यहां तक? चलिए, तो यही आगे यहाँ पे। अच्छा, एक क्वेश्चन आता है कि अगर एक कोमा पेशेंट है, ठीक है, we observe patient lying in coma in hospital virtually supported by machines which replace hearts and lungs, the patient is otherwise brain dead, otherwise brain dead लिखा है, है नहीं ब्रेन डेड, ठीक है। The patient has no self consciousness, ऐसे पेशेंट को हम living बोलेंगे या नॉन living बोलेंगे? देखो, ऐसे पेशेंट्स को आप living नहीं बोल सकते हो। Living कैसे बोलोगे? Living बोलते तो अपना फंक्शन खुद से करता, तो अपना फंक्शन नहीं कर सकता, कॉन्शियस नहीं है, कॉन्शियस नहीं है तो living नहीं है, सिंपल सा चीज़ है ना। अगर आप कॉन्शियस नहीं है तो आप living नहीं है, तो ऐसे लोगों को आप living नहीं बोलेंगे, ठीक है। कोई दिक्कत यहां तक? तो हमने एक पार्ट कंप्लीट कर लिया जिसको हमने कहा क्या, जिसको हमने कहा what is living. एक सवाल इससे आता है जो आपका सॉल्व हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं डाइवर्सिटी इन living world. बड़े परिवर्तन है, बड़े सारे ऑर्गेनिजम्स आसपास हैं आपके, तो उनके बारे में थोड़ा बात करते हैं।
डिफाइनिंग और नॉन डिफाइनिंग में क्या डिफरेंस होता है बेटा? डिफाइनिंग फीचर ऐसा है जो हर ऑर्गेनिज्म के लिए ट्रू है, नॉन डिफाइनिंग फीचर मतलब कहीं ट्रू होगा कहीं ट्रू नहीं होगा, ठीक है। आइए तो अब देखो, तो द, कितने स्पीसीज हमारे 1.7 टू 1.8 मिलियन, इसको हम बायोडाइवर्सिटी कहते हैं, ठीक है। अब हमको इसको अरेंज करना है, हमको इसको पढ़ना है सिस्टमैटिक तरीके से, ताकि हम अरेंज करके एक नोमेनक्लेचर में इसको पढ़ पाए, ठीक है। तो क्या-क्या चीज़ है बेटा, क्या-क्या चीज़ है आप देखिए यहाँ पे, पढ़िए ध्यान से, ठीक है। तो we should remember here that as we explore new areas, new organisms are continuously being identified, ठीक है। तो अब क्या है, as stated earlier there are minerals of plants and animals in the world, we would know plants and animal in our own area by local names, ठीक है। These local names would vary from place to place, ठीक है। तो इसीलिए there is a need to standardize the naming of living organism, ठीक है। तो क्या कहते हैं इसको, इस नाम लेने के प्रोसीजर को हम कहते हैं नोमेनक्लेचर, ठीक है। अब नोमेनक्लेचर तभी हो सकता है जब उस ऑर्गेनिज्म के बारे में हमको कुछ पता हो। तो सबसे पहले तो हम ऑर्गेनिज्म को आइडेंटिफाई करते हैं, उसको क्लासिफाई करते हैं किस कैटेगरी में, और उसके बाद उसका नाम रखते हैं। तो तीन स्टेप होता है बेटा। क्या? सबसे पहला स्टेप है, इसको हम कहते हैं आइडेंटिफिकेशन, ठीक है। दूसरा, उसको किसी एक ग्रुप में रखेंगे तो उसको हम कहते हैं क्लासिफिकेशन, और तीसरा उसका बेटा फिर हम नाम रखेंगे, उसको हम कहते हैं नोमेनक्लेचर, ठीक है। नोमेनक्लेचर की बात करेंगे तो हम बात करेंगे बाइनोमियल नोमेनक्लेचर की। तुम जैसे देखोगे, एक एग्जांपल मैं ले लूं, मैंजीफेरा इंडिका लिन, ठीक है, ये मैंगो का साइंटिफिक नेम है, ठीक है। तो ये जो है इसको हम कहते हैं जीनस नेम, तो जो फर्स्ट लेटर है क्या है, फर्स्ट वर्ड जो है वो तुम्हारा जीनस नेम या जेनेरिक नेम होगा, ठीक है, पहला पॉइंट, ठीक है। तो biologist follow the following, each name has two component, generic name and the specific epithet, ठीक है। तो ये वाला कौन सा है, ये जो है जीनस नेम है या जेनेरिक नेम आप कह सकते हैं, ठीक है, ठीक है। फर्स्ट वर्ड जो है ये इसका जेनेरिक नेम हो गया, ठीक है। अच्छा, पहला लेटर कैपिटल होगा, पहला लेटर जो है इसका ये कैपिटल होगा, ठीक है। सेकंड वर्ड जो है ये स्पेसिफिक एपिथेट होगा। सेकंड वर्ड जो है स्पेसिफिक एपी मतलब स्पीसीज का नाम है, ठीक है। It starts with small letter, starts with, ठीक है। तीसरा जो है नेम ऑफ साइंटिस्ट हो गया, जिसके नाम पे जिस साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया। तीसरा जो है बेटा नेम ऑफ साइंटिस्ट हो गया, ठीक है। चौथा पॉइंट, अगर हम इसको प्रिंट कर रहे हैं तो the scientific name if printed, if printed क्या होगा, इटैलिक्स में होगा, ठीक है। साइंटिफिक नेम इफ प्रिंटेड कैसा है, इटैलिक्स में। और अगर, और अगर हैंड रिटन है तो कैसा होगा बेटा, अंडर लाइन करके रखोगे। अगर हैंड रिटन है तो कैसा होगा, अंडर लाइन करके, ठीक है, ठीक है बेटा, ठीक है, ठीक है। अच्छा, तो अब देखो क्या क्या है। इस सिस्टम को हम बाइनोमियल नोमेनक्लेचर कहते हैं। It was devised by Carolus Linnaeus, it was devised by Linnaeus, Carolus Linnaeus, ठीक है। आओ तो देखो, this naming system was given by Carolus Linnaeus, ठीक है। The naming system has a two word format. Let's take an example of mango to understand. तो क्या भैया, मैंजीफेरा इंडिका लिन, ठीक है। तो पहला तो ये लैटिन में रहता है, इटैलिक्स में लिखते हैं, अगर इटैलिक्स में नहीं लिखना है तो अंडरलाइन कर देंगे, ठीक है। First word represent genus, second word है स्पेसिफिक एपिथेट, ठीक है। जब हाथ से लिखो तो सेपरेटली अंडरलाइन करो, प्रिंट करो तो इटैलिसाइज करो। फर्स्ट वर्ड जो जीनस बना रहा है स्टार्ट करेगा कैपिटल लेटर से, स्मॉल वर्ड जो स्पेसिफिक एपिथेट है स्टार्ट करेगा स्मॉल लेटर से। साइंटिस्ट का नाम आप डाल दीजिए जो डिस्कवर किया है, तो उसको हम कहते हैं नेम ऑफ द ऑथर। तो ये हो गया मैंजीफेरा इंडिका लिन, ठीक है। अच्छा, since it is nearly impossible to study all living organism, it is necessary to devise them into a group or category. इसको हम कहते हैं क्लासिफिकेशन। तो classification is the process by which anything is grouped into convenient categories, anything is grouped into convenient category, इसको हम क्लासिफिकेशन कहते हैं, ठीक है। अच्छा, एक और पॉइंट यहाँ पे लिख लीजिए, कुछ कुछ कोड है नाम रखने का, ठीक है। तो कौन कौन सा कोड है? ICBN, international code of botanical nomenclature या international code for botanical nomenclature, ठीक है, लिख लो, international code for botanical nomenclature, ठीक है। अच्छा, और क्या क्या बेटा, ICZN, international code for zoological nomenclature, ICVN international code for viral nomenclature, और ICNB international code for nomenclature of bacteria, international code for nomenclature of bacteria, ठीक है। इन सब पे सवाल आया हुआ है और आगे भी आ सकता है, ठीक है। तो ये सारे कोड आ गए जो हमने बात कर लिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे ऐसे टाइम पास है, कैटेगरी वैटेगरी, हाँ ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे काम की चीज़ है, ठीक है। तो क्या कह रहा है कि we categorize the group of organisms we study, ठीक है। The scientific term for these category, जिस जिस कैटेगरी में उसको रखना है उसको हम टैक्सा कहते हैं। सिंगुलर की बात करेंगे तो टैक्सॉन कहेंगे, ठीक है। तो here you must recognise the taxa can indicate categories at different level, अलग अलग लेवल पे हो सकता है, ठीक है। Hence based on characteristics all organisms can be classified into different taxa. This process of classification is called taxonomy. So the process of categorizing organisms into different groups or classifying organisms into different groups is called taxonomy, is called taxonomy, ठीक है। तो क्या क्या बेटा, external and internal structure along with the structure of cell, development process and ecological information of organism is essential and forms the basis of modern taxonomic study, and forms the basis of modern taxonomic studies, ठीक है। तो hence characterization, identification, classification and nomenclature are the processes basics to taxonomy. तो चार बात कर रहे हैं। कैरेक्टराइजेशन, पहले देखो क्या क्या कैरेक्टर है उसका, ठीक है। आइडेंटिफिकेशन, कौन सा ऑर्गेनिज्म है, क्लासिफिकेशन, उसको किस ग्रुप में डालोगे, और फाइनली तुम उसका नाम रखोगे। हाँ ठीक है, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत यहां तक? बढ़िया। अगला आते हैं, अगला आते हैं, अगला आते हैं। एक वर्ड है जिसको हम कहते हैं सिस्टमैटिक्स, ठीक है। तो क्या भैया, हम human beings were since long not only interested in knowing more about different kinds of organism but also the relationship between them, ठीक है। तो the branch of study was refers to a systematics, मतलब, मतलब systematic arrangement of organisms. Systematics का मतलब क्या बेटा? Systematic arrangement of organism, ठीक है। लीनियस यूज किया था सिस्टमा नेचुरा, ठीक है, प्लांट है, आ, किताब है लीनियस का जिसका नाम है सिस्टमा नेचुरे, ठीक है। तो systematics takes into account evolutionary relationship between organism. Evolutionary relationship को हम कहते हैं फिलोजेनेटिक रिलेशनशिप। इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप को हम कहते हैं फिलोजेनेटिक रिलेशनशिप, ठीक। तो सिस्टमैटिक्स बेटा क्या हुआ, पहले तो हम ऑर्गेनिज्म के बारे में जाने और उसका क्या रिलेशन है दूसरे ऑर्गेनिज्म से, मतलब सिस्टमैटिक एक हायरार्की बना दिए, ठीक है, और आपस में उन दोनों का कंपैरेटिव स्टडी किए, तो इस ब्रांच ऑफ biology को हम सिस्टमैटिक्स biology कहते हैं या सिस्टमैटिक्स कहते हैं, ठीक है। हाँ जी, ठीक है। अब आते हैं टैक्सोनॉमिकल कैटेगरीज या टैक्सोनॉमिकल हायरार्की, ठीक है। पहला, classification is not a single step process but involves hierarchy of steps, जिसको हम रैंक और कैटेगरी कहते हैं, ठीक है। Since the category is a part of overall taxonomic arrangement, इसको हम टैक्सोनॉमिक हायरार्की कहते हैं, है ना, किस सीक्वेंस में हो रहा है, ठीक है। एक टैक्सॉन या एक कैटेगरी, इसको हम टैक्सॉन कहेंगे, अगर सिंगुलर है तो टैक्सॉन कहेंगे और प्लूरल है तो टैक्सा कहेंगे, ठीक है, समझ में आया? ठीक, बड़ी बड़ी, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं। यहाँ पे सिर्फ टाइम पास ही है, इसमें कुछ है नहीं ऐसा, ठीक है। यहाँ पे आ जाओ, अब एक एक करके हम बात करेंगे सीक्वेंस और उस सीक्वेंस का क्या आउटपुट होता है, ठीक है। तो अगर टैक्सोनॉमिकल हायरार्की देखोगे तो क्या है, किंगडम, Phylum, class, order, family, genus और स्पीसीज, ठीक है। प्लांट के केस में यहाँ पे फाइलम के बदले आ जाएगा डिवीजन, प्लांट के केस में यहाँ पे फाइलम के बदले आ जाएगा डिवीजन, ठीक है, इन प्लांट्स, ठीक है। अब यहाँ से ऊपर की तरफ जाओगे तो कॉमन कैरेक्टर्स कम होंगे, कॉमन कैरेक्टर्स रिड्यूसेस, ठीक है। स्पीसीज जो है बेटा ये स्मॉलेस्ट यूनिट है टैक्सोनॉमी का, this is the smallest unit, this is the smallest unit, ठीक है। कि प्लांट क्लीन और फैमिली गेट सिंह, बेटा पॉट हर्षिता, प्लांट कहाँ कराओगे, ठीक है, ठीक है। टैक्सा क्यों होता है बेटा? अरेंज करने के लिए, ग्रुप को हम टैक्सा कह रहे हैं ना, नाम, ठीक है। हम्म, चल आइए, तो अब देखो एक एक करके, अब टाइम पास ही है इसमें थोड़ा सा पार्ट, उसमें कुछ ऐसा दिमाग लगाने वाला नहीं है, फटाफट हो जाएगा, ठीक है। तो taxonomical studies consider a group of individual organism with fundamental similarities as species. सबसे छोटा जो है दैट इज स्पीसीज। तो जैसे Mangifera indica mango, Solanum tuberosum potato, Panthera leo lion, ठीक है। तो इसमें इंडिका, ट्यूबरोसम और लियो स्पेसिफिक एपिथेट दिखाते हैं। फर्स्ट वर्ड मैंजेरा, मैंजीफेरा, सोलानम और पेंथेरा जेनरा दिखाते हैं, ठीक है, which depends higher level of taxonomy, ठीक है। होमोसेपियंस में देखोगे जो सेपियंस वाला पार्ट है वो भी स्पीसीज दिखाता है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो ये तुम्हारा क्या हो गया, स्पीसीज। नाम याद रख लेना, Mangifera indica mango, Solanum tuberosum potato और पेंथेरा लियो लायन। जीनस क्या हुआ, comprises of group of limited species, ठीक है। तो जैसे पेंथेरा लियो, पेंथेरा पार्डस और पेंथेरा टिग्रिस, ये तीनों क्या हो गया, जीनस हो गया, ठीक है। अच्छा, the genus differ from another genus that is Felis. Felis तुम्हारा कैट्स में आ जाता है। तो आगे आ जाते हैं अगला फैमिली, ठीक है।
फैमिली बेटा क्या हुआ, ऊपर ग्रुप ऑफ जीनस या ग्रुप ऑफ जेनरा जो है ये फैमिली आ जाता है। तो जैसे सोलैनम, पिटूनिया, धतूरा सोलैनेसी में आ जाता है, ठीक है। पेंथेरा और फेलिस फैमिली फेलिडे में आ जाती है, है ना। तो लेपर्ड वाला फैमिली और तुम्हारा इधर वाला फैमिली जो है फेलिडे में आ जाती है, ठीक है, ठीक है। कैट और डॉग अलग अलग फैमिली से हैं, फेलिडे और कैनिडे। डॉग अलग फैमिली में आता है, कैट अलग फैमिली में आती है, ठीक है, ठीक है। ये नाम है, बस तुमको याद करना है इसमें। Order, group of related family order बना देता है, ठीक है। तो ऑर्डर क्या हो गया बेटा, तो जैसे देखो plant families like Convolvulaceae, Solanaceae are included in polynomials, इस पे सवाल आया हुआ था, पॉलीमोनियल्स, ठीक है। तो प्लांट फैमिली कॉन्वोल्यूसे और सोलानेसे तुम्हारा पॉलीमोनियल्स में आता है, ठीक है। ऑर्डर कार्निवोरा में फेलिडे और कैनिडे आ जाए, तो कैट और dog family same order Carnivora में आ जाएगा, कैट और dog family same order Carnivora में आ जाएगा, ठीक है, ठीक है बेटा। यहां तक आ गया, ये हो गया ऑर्डर। टोमेटो एंड पोटैटो की फैमिली सेम है बेटा, हाँ सोलानेसी, ठीक है, बढ़िया। आइए class, group of order class हो जाएगा। तो जैसे order Primata, monkey gorilla given हो गया, क्लास कौन सा आ गया, मेमेलिया, ठीक है। Along with order Carnivora includes animals like cat, tiger and dog, ठीक है। तो ये आ गया class, group of order class हो जाएगा, ठीक है। और ग्रुप ऑफ क्लास तुम्हारा फाइलम हो जाएगा, तो phylum Chordata, phylum non Chordata, ये आ गया। प्लांट के केस में फाइलम नहीं होता, प्लांट के केस में डिवीजन होता है। प्लांट के केस में फाइलम नहीं होता, प्लांट के केस में डिवीजन होता है, ठीक है। किंगडम की बात करेंगे तो अगर किंगडम हमने देखा था, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन हम देखते हैं, तो मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंगाई, प्लांटे और एनिमेलिया। तो ये फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन होता है, ये फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन होता है, ठीक है, ठीक है, ये फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन होता है।
चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। कोई दिक्कत यहां तक बेटा? कोई दिक्कत, कोई दिक्कत? ठीक है। तो जो नीचे टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी होगा उसमें कॉमन कैरेक्टर ज्यादा होगा, जो ऊपर होगा उसमें कॉमन कैरेक्टर कम होगा, ठीक। अब देख लो इंसान का, अब ये डब्बा इंपॉर्टेंट है, ये डब्बे में देख लो, ठीक है। Man, Homo sapiens, Homo Hominidae, Primata, Mammalia, Chordata, ठीक है। हाउस फ्लाई मूसा डोमेस्टिका, तो Muscidae, Diptera, Insecta, Arthropoda. Arachnidae, Sapindales, Dicotyledon और Angiospermae. Triticum aestivum, Poaceae, Poales, monocot और एंजियोस्पर्मे। याद करना पड़ेगा इसको, इसमें तो कुछ कर ही नहीं सकते, ठीक है। याद करना पड़ेगा इसको, इसको कुछ कर ही नहीं सकते, ठीक है। तो बेटा इसमें देखो तुमको जीनस और स्पीसीज तो तुरंत याद हो जाएगा, जीनस तो ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। क्लास भी तुमको याद हो जाएगा, क्लास में भी कोई दिक्कत नहीं है, फाइलम में भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो तुमको सिर्फ ऑर्डर और फैमिली याद करने में लगता है, ठीक है। ऑर्डर भी तुम देख लो कि मतलब ईजी है, प्राइमेटा, इसका डिफ्थेरिया और सेपिंडेल्स और पोएल्स, ठीक है। तो फैमिली भी याद हो जाएगा तुमको, तो ईजी, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, तुम्हें लगेगा बस, ठीक है। हाँ ठीक है बेटा, ये ऑर्डर है, पॉलीमोनियल्स ऑर्डर है इसका, ठीक है। आइए अब आते हैं आखिरी टॉपिक जिस पे सवाल आता है, that is called taxonomical aids. भैया हम टैक्सोनॉमिकल ग्रुप में या कैसे कैटेगरी में उसको डाल रहे हैं तो उसको हम कहते हैं टैक्सोनॉमिकल एड्स। तो कैसे हम उसको पढ़ेंगे या कैसे हम उसको सेटअप करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला है दैट इज हर्बेरियम। हर्बेरियम क्या होता है बेटा? हर्बेरियम में कुछ नहीं होता है। जैसे तुम बचपन में स्कूल प्रोजेक्ट किए हो, क्या करते थे, एक पेपर में सुखा के किसी चीज़ को रख दो, है ना। जैसे तुमको कोई गुलाब का फूल दिया, तुम क्या करते हो उसको पेपर में चिपका के डाल के छोड़ देते हो, ठीक है। तो वैसे ही हर्बेरियम में काम की चीज़ों के साथ हम यही करते हैं। क्या करते हैं, herbarium is a store house of collected plant specimen. किसके लिए बात कर रहे हैं? कलेक्टेड प्लांट स्पेसिमेन के लिए, that is dried, pressed and preserved on sheet, ठीक है। The sheets are arrange according to universal system of application, ठीक है। और उसको फिर हम फर्दर टैक्सोनॉमिकल स्टडीज के लिए पढ़ते हैं। तो क्या क्या रहता है हर्बेरियम में बेटा? The herbarium sheets carry a label providing information about date and place of collection, English local and botanical name, family या कलेक्टर्स का नाम, और they also serve as a quick referral system in taxonomic studies. They serve as a quick referral system in taxonomic studies. They serve as a quick referral system in taxonomic studies, ठीक है।
बोटैनिकल गार्डन बेटा, बोटैनिकल गार्डन में क्या होता है, वहां पे एक्स सीटू कंजर्वेशन है, एक point of botanical garden ex situ conservation है। क्या होता है बोटैनिकल गार्डन में? तो these specialised gardens are collection of living plants for reference. यहाँ पे living प्लांट्स होते हैं रेफरेंस के लिए, ठीक है। फेमस बोटैनिकल गार्डन कीव में है, Indian botanical garden Howrah and national botanical research institute Lucknow. सबका नाम आपको याद रखना है, ठीक है। म्यूजियम क्या हुआ बेटा, यहाँ पे हम जिंदा चीजों को नहीं रखते, मरे हुए चीजों को रखते हैं, ठीक है। तो biological museum are generally set up in education institute such as school and college. Museums have collection of preserve plant and animal species for study and reference. तो यहाँ जिंदा चीज नहीं है, preserve plant and animal species for study and reference, ठीक है। दूसरा कैसे भैया, अगर मान लो बॉडी को रखना है, किसी चीज को, कोई ऑर्गेन रखना है तो उसको जार में रख लो। इंसेक्ट को हम पिन करके रख लेते हैं, insect is collected by killing a pinning in insect box, ठीक है। लार्ज एनिमल्स को हम स्टफ करके रख लेते हैं, ठीक है। तो म्यूजियम में स्केल्टन्स भी हो सकते हैं, तो प्लांट भी हो सकता है, एनिमल भी हो सकता है और स्केल्टन भी हो सकता है, सब कुछ हो सकता है म्यूजियम में, ठीक है। ठीक, अगला आते हैं जूलॉजिकल पार्क। जूलॉजिकल पार्क में क्या है भैया, ये भी एक्स सीटू कंजर्वेशन है। यहाँ पे क्या है, wild animals are kept under protected environment, है ना, जैसे नेशनल जूलॉजिकल पार्क दिल्ली में, ठीक है। ये भी आ गया एक्स सीटू कंजर्वेशन, ये भी तुम्हारा हो जाएगा एक्स सीटू कंजर्वेशन, हाँ एग्जैक्टली। अब आते हैं की की बात करते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट, अब ध्यान से सुनना बेटा। की, की क्या होता है? Key is another taxonomical aid use for identification of plant and animal based on similarities and dissimilarities, ठीक है। तो क्या भैया, keys are based on contrasting characters in a pair called couplet. देखो देखो, पहला keys are based on contrasting character. अच्छा, कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर मतलब सफेद काला, लंबा छोटा, बड़ा मोटा पतला, ऐसे हो गया, ये कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर होता है, इसको कपलेट कहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम ऑर्गेनिजम्स को डिफाइन करते हैं। जैसे मान लो हम की ले लिए, एक सीक्वेंस ले लिए, ठीक है। अच्छा देखो तो क्या है, इसका पूंछ है, अच्छा इसमें रखो, पूंछ नहीं है इसमें रखो, ऐसे करके होता है, तो इसको हम कपलेट कहते हैं, ठीक है, ठीक। This results in acceptance of only one and rejection of the other. Each statement in key is called lead.
And key is analytical in nature, key is analytical in nature, ठीक है। तो की क्या करता है? Identification of plant and animals में हेल्प कर रहा है, ठीक है। हमेशा एक पेयर ऑफ क्वेश्चन होगा, इसको हम कहते हैं कपलेट, और उसका हाँ या ना में जवाब होता है, ठीक है। तो एक एक्सेप्ट होगा, दूसरा रिजेक्ट होगा, ठीक है। And key is analytical in nature, ठीक है। अच्छा, और क्या क्या बेटा? फ्लोरा। फ्लोरा क्या होता है बेटा? Actual account of plant in a given area, account of plant in an area को हम फ्लोरा कहते हैं, ठीक है। फौना बेटा क्या हुआ? Account of animals in a given area. तो animals in a given area को हम क्या कह देंगे? फौना, ठीक है। और क्या है? मैनुअल्स है, मोनोग्राफ है और कैटलॉग्स है, बात करेंगे, देखो, ठीक है। They also helps in correct identification. तो फ्लोरा क्या हुआ? Actual account of habitat and distribution of plant in a given area, ठीक है। These provide the index to plant species of the particular area, ठीक है। मैनुअल क्या हुआ बेटा? Are use for providing information for identification of name and species in that area. देखो मैनुअल, ओनर मैनुअल कहते हैं ना, कोई भी चीज है, जैसे फोन आएगा तो उसका मैनुअल आएगा, चलेगा कैसे, ठीक है। तो फ्लोरा में तो लिस्ट दे दिया, ठीक है। अब मैनुअल बताएगा कहाँ कहाँ कैसे नाम रखना है किसी चीज का, कहाँ कहाँ कैसे नाम रखना है वो मैनुअल बताएगा। और अगर एक टैक्सॉन के बारे में जानकारी चाहिए तो वो मोनोग्राफ है, ठीक है। और कैटलॉग क्या हो? ब्राउशर। कैटलॉग क्या होता है? देखो सिंपल सा चीज है, समझो समझो समझो। जैसे फ्रिज खरीदने तुम गए, तो अब आज समझ जाओगे तुम जो जिंदगी में कभी नहीं समझे थे। सपोज मान लो तुम फ्रिज खरीदने गए, ठीक है, ध्यान से सुना मेरी बात। तुम एक फ्रिज खरीदने गए, ठीक है, तुम दुकान गए, दुकान वाला तुमको एक कैटलॉग दिखाएगा, दिखाता है, जिसमें सैमसंग का फ्रिज है, एलजी का फ्रिज है, बाकी सारे सारे फ्रिज है, डिफरेंट तरह के फ्रिज है, दिखा रहा है। ये कैटलॉग हो गया जहां पे तुम्हारा डिफरेंट टाइप ऑफ फ्रिज हो गया, ठीक है। अब तुम बोले इसमें ना सर हमको सैमसंग वाले फ्रिज फ्रिज के फीचर के बारे में बताओ, इसमें तुम बोले कि हमको सैमसंग फ्रिज का फीचर बताओ, तो तुमको एक पर्चा निकाल कर दिया सैमसंग वाले का जिसमें फ्रिज के बारे में लिखा है। तो अगर एक फ्रिज के बारे में कह रहे हैं तो इसको हम कहते हैं मोनोग्राफ।
ठीक है, इसको हम कहते हैं मोनोग्राफ। अब तुम फ्रिज खरीद के घर ले आए, होम ले आए, यही सैमसंग वाला तुमको पसंद आया, तुम घर ले आए, तो अब बोलोगे फ्रिज चलता कैसे है, है ना, फ्रिज का फंक्शन कैसे करेगा, तो उसके लिए मेरे पास होगा मैनुअल, जिसको कहते हैं ओनर मैनुअल। देखो चलता कैसे है तो मैनुअल, समझ में आया? तो कैटलॉग, मोनोग्राफ, मैनुअल और फ्लोरा, सबका मैंने बता दिया। समझ में आया बेटा, समझ में आया? तो हो गया तुम्हारा चैप्टर का द एंड, खत्म कर दिया, इसके बियॉन्ड कुछ नहीं आएगा, ठीक है। चल, तो ऑन that note आज का डे 7 खत्म। अगला टॉपिक कौन सा पढ़ना है कमेंट में डाल देना, जेनेटिक्स या प्लांट फिजियो, तो फिर मैं रात में बता दूंगा कौन सा शुरू करेंगे, जेनेटिक्स या प्लांट फिजियो, तो उसी को खत्म कर लिया जाएगा फटाफट, ठीक है। जेनेटिक्स करोगे कि प्लांट फिजियोलॉजी करोगे डिसाइड कर लो, तो उसी को फिर खत्म कर लिया जाएगा फटाफट। चलो, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाओ ताकि आप कोई नोटिफिकेशन मिस ना करें। सेवन पी एम टेस्ट है, ठीक है।